आ गए सभी? तो जितने भी साथी जुड़े हैं ये बता दें कि क्या आप DELED 2nd semester के स्टूडेंट हैं? यस, पक्का? इसके पीछे की क्लास कितने बच्चों ने नहीं देखा था? कल की क्लास 17 और 16 नंबर, ये 18 नंबर क्लास है आज। ज्योति सिंह, सोनम दुबे, धीरेन्द्र दुबे, राहुल, कमेंट सबका आ रहा है, बस मैं ही नहीं आ रहा हूं। और मैं आ गया आपके सामने, बस ये निकला और ये पहुंचा। है ना बीच बीच में ये नालायक कहीं का। चलो हटो, छोड़ो मत। साथियों ये है आपका लक्ष्य बैच, जिसमें 18 नंबर क्लास होगी। हमारी कोशिश है इसमें आपको क्वालिटी देने की, क्वांटिटी नहीं। आज पढ़ेंगे बीजीय व्यंजकों का गुणा। इसके पहले आपने बीजीय व्यंजकों की पहचान देख लिया है, एक पदीय दो पदीय व्यंजक पढ़ लिया, सजातीय विजातीय पद पढ़ लिया है, गुणांक पढ़ लिया है, चर अचर पद पढ़ लिया है। ये सारी कहानी आपने अब तक पढ़ लिया है। एक बार सभी हाँ बोल दें, यस बोल दें, और अगर मुझे देख पा रहे हो तो ठीक है, अच्छी बात है। चलें आगे, आ गए हो सभी? यस, एक बार यस कर दो भाई, हाँ आ गए हो। चांदनी जी कमेंट आपका आ रहा है, प्रतिभा, प्रियांशु, अ, शमशाद अली, ठीक है, देखिए शुरू होने में थोड़ा तो वक्त लगता है ना। DELED के जो भी नए कैंडिडेट आ रहे हैं प्रथम सेमेस्टर के लिए टॉपर बैच आ रहा है 12 सितंबर 2023 से। इसमें स्टार्टिंग में भारी डिस्काउंट है, ओनली 100 सीट है डिस्काउंट में। जिनको भी ज्वाइन करना है, आपके भाई बहन कोई भी है DELED फर्स्ट सेमेस्टर में यार दोस्त, तो उनको ज्वाइन करवा दीजिए। math में पूरे पूर्णांक मिलने की गारंटी, बस पढ़ना पड़ेगा। ये टॉपिक शुरू करने के पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट बी नोटेड, इनको नोट करिए, जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, समझ लीजिए बस। आज हम सबसे पहले पढ़ेंगे व्यंजकों का गुणा करना, अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन का मल्टीपल कैसे करते हैं वो देखेंगे, उनकी कुछ नियम है यहाँ पे। साथियों जो सजातीय पद मैंने पढ़ाया सबको याद होंगे। सजातीय पद यानी लाइक टर्म्स को ही जोड़ा और घटाया जा सकता है, जो विजातीय पद होते हैं उनको जोड़ा और घटाया नहीं जा सकता है। गुणा व भाग में सजातीय विजातीय से कोई मतलब नहीं होता है, गुणा भाग किसी भी पद का हो जाता है। गुणा करने पर समान चर यानी वेरिएबल्स की घातें जुड़ जाती हैं और भाग करने पर ये घातें घट जाती हैं। ठीक है, समझ रहे हो? जोड़ व घटाना में घातों में कोई बदलाव नहीं होता है। यहां पर ऐसे समझ लो जैसे सजातीय विजातीय का मतलब, जैसे आपको फ्रेंड गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बनने के लिए कोई जाति का मतलब नहीं होता, लेकिन ब्याह करने के लिए अपन जाति से लोग खोजते हैं, समझ रहे हो? तो वैसे समझ लो तुम्हें इससे बस, और बाकी इससे आगे मैं क्या ही बताऊं। आगे बढ़े, चलिए पहला क्वेश्चन यहीं से स्टार्ट करते हैं। जैसा कि पहले मैंने आपको बताया, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं जहां पे सजातीय पद होते हैं। तो पहले मुझे बताओ क्या ये सजातीय पद हैं? सॉरी सजातीय पद नहीं, समान पद। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, एक बार फिर से देखो। गुणा व भाग में सजातीय विजातीय का होना आवश्यक नहीं है, गुणा करने पर समान चर की घातें जुड़ जाती हैं। यहाँ पर समान चर की बात हुई है, समान घात से नहीं मतलब। तो ये क्या है? ये समान पद हैं, इसमें भी यक्स है, इसमें भी यक्स है। क्या आपको पता है कि तीन एक्स पे घात कितनी है? हाँ, उस पर कोई घात नहीं दिख रही तो एक घात मानी जाती है। तो गुणा करने पर ये हो जाएगा आपका तीन, और यक्स की घात ये इस पे एक है और इस पे वाली दो है, ऐसे जुड़ जाएगी, तीन यक्स घात तीन हो जाएगा बस। अगला बी वाला इधर है, कहाँ है? इधर है, इसका जवाब दीजिए, बताइए बी वाला बताइए।
आइए मल्टीपल करना है, पहले तो आप वेरिएबल्स का मल्टीपल कर लोगे, नाइन का सेवन में तो नौ सते तिरसठ। अब साथ ही मेरे ये समान चर इसमें y है, इसमें भी y है, दोनों का पावर वन वन है, तो मल्टीपल करेंगे तो वन वन पावर टू हो जाएगा, यानी y का पावर टू। Z का इसमें कोई जोड़ा नहीं है तो z वैसे उतर जाएगा। कोई दिक्कत किसी को? क्या हुआ, बार बार छोड़ दे रहा कैमरा, ये गुस्सा लग रही मुझे इसके ऊपर, थोड़ा रुकना तो। फिर पकड़ लिया, नालायक छोड़ क्यों दे रहा है तू, या तो एकदम से बिगड़ जाए तो ठीक है। आइए देखते हैं उधर क्वेश्चन उनको कर लेते हैं, फिर इनको नीचे कर देते हैं, बाद में हल करेंगे। इसको कितने बच्चे हल कर लेंगे डी वाला? देखिए साथी मेरे, इसमें 21 है, इसमें तीन बटा सात है, ये ऐसे है 21 और तीन बटा सात, इसको तो आप हल कर ही लोगे इतने को। इधर देखो बस, सात तरीके इक्कीस, तीन का तीन में मल्टीपल होगा नौ, यानी जो वेरिएबल्स का हिसाब है उसे करने के बाद सिर्फ नौ बचेगा। क्या बचेगा? नौ। तो यहां पर आप नौ लिख लोगे। ओके, अब यहां पर y का स्क्वायर है, नीचे y है, इसका मतलब ये रिलेशन है ये वाला, क्योंकि ये देखो भिन्न में है, बटे में है, नीचे है y, तो भाग करने पे घातें घट जाती हैं। यहाँ पर दो घात है, नीचे एक घात है, ये भाग हो रहा है, घात घट के एक हो जाएगी, तो यानी कुल मिला के y बचेगा। दूसरी भाषा में ऐसे भी समझ लो कि y का घात अगर दो है, इसका मतलब y गुणे y दो बार है, नीचे y एक ही बार है, एक y से एक y कैंसिल, सिर्फ y बचेगा। आया समझ में? चलो, तो y का हिसाब हो गया, सिर्फ y बचेगा। बाकी यक्स अकेले है बगल में तो यक्स भी इसमें लिख दिया जाएगा, क्योंकि उसका कहीं भी कोई भी गुणा भाग नहीं हो रहा है, कुछ भी। हो गया खत्म।
कोई डाउट, कोई तकलीफ तो मुझे बताओ। नहीं? आइए। ओ भैया तुम इधर चले जाओ, चलो तुम इधर चले आओ। इसमें भी दो ही सवाल है। तुम इधर चले आओ, लो इनको यहाँ रख दिया हूँ बाद के लिए। चलो इसको कितने लोग हल कर लेंगे? ई वाला नंबर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है ना? ध्यान से देखिए, क्वालिटी थोड़ा सही कर लीजिए, दिखेगा। साथी मेरे ये है कुछ ऐसा, तीन बटा चार और ये सात बटा अठारह। पहले तो ये भिन्न हल कर लीजिए, अगर इसको हल कर लेंगे तो आपका वेरिएबल्स का जो है कैलकुलेशन बचेगा, कांस्टेंट का हो जाएगा। ठीक है, बढ़िया आ रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं किसी को? नो? इंटरनेट बहुत गंदा चल रहा है क्या? अलका सिंह बहुत देर में आ रही हो, ऐसे आए आएगा नहीं कुछ। देखो तो तीन छंग अठारह, ऊपर सात बच रहा, नीचे चार छंग चौबीस, सात बचा चौबीस है ना, सेवन अपान ट्वेंटी फोर। इसमें अब कुछ नहीं होगा, तो ये सेवन अपान ट्वेंटी फोर ऐसे लिख देंगे। फिर क्या होगा आगे देखना, यक्स का स्क्वायर, सॉरी यक्स का स्क्वायर नहीं है, देखो भैया जेड का स्क्वायर है, नीचे भी जेड का स्क्वायर है, ये देखो ऊपर है अंश में, इसके साथ में ये हर में है, तो ये ऐसे कंडीशन में जा रहा है ऐसे, तो बराबर बराबर है, जेड खत्म हो जाएगा। ठीक है, जेड की घात क्या हो जाएगी जीरो, मान हो जाएगा एक, एक का कोई मतलब नहीं है भाई, दो में से दो घटाओगे ना, भाग करने में घातें घट जाएंगी, जीरो आएगा तो कोई मतलब नहीं, एक आएगा वो खत्म, सिर्फ वाई बचेगा साथ में, तो ये seven upon twenty four Y. इसमें कोई डाउट किसी को नहीं? चलो देख लो फट से। प्रतिभा मोबाइल में थोड़ा जूम होता है, जूम करिए दिखेगा। सबके मोबाइल में जूम होता है ना, ऐसे ही स्क्रीन पे दोनों उंगली रखो, ऐसे खींचो, ऐसे देखो जूम हो रहा है कि नहीं, ये कितना जूम हो रहा है देखो। आ, इसको भी देख लो भैया अस्सी वाला, देखो ये चार बटा तीन है और ये बारह है, ये अंश में है ये हर में है, इसे इससे डिवाइड किया जा सकता है, फोर आएगा। फोर का फोर में मल्टीपल होगा सिक्सटीन और एक्स वाई बगल में, बस हो गया खत्म। लिखिए जल्दी जल्दी करिए। अगला नेक्स्ट सवाल में आपको जवाब देना पड़ेगा, इसमें ऑप्शन दिया है, दूसरा तीसरा में ऑप्शन दिया है, बताओ। सभी साथी फटाफट सेशन को लाइक करें और सेकंड नंबर का जवाब दीजिए। उधर चार पांच हो चुका था, लेकिन ये सेकंड नंबर एक नया क्वेश्चन। आइए देखो भैया, कितने लोग ऐसा है जो इनको कर लेंगे, कितने लोग ऐसा है जो नहीं कर पाएंगे। कर लोगे पक्का? चलो तुम्हें इसको हल करके मैं दिखाऊंगा बस। इनको मैं छोटा करके ही रख ले रहा हूं, बाद में बड़ा करके दिखाऊंगा। चलो आओ हल करता हूं। क्वेश्चन है साथ ही मेरे चार यक्स वाई का क्यूब जेड इंटू जेड का square y into one upon four x y. पहले आप वेरिएबल्स छोड़ के कांस्टेंट हल करोगे तो देखो four into one upon four है, ये हर में है ये अंश में है, फोर से फोर डिवाइड हो गया। अब यक्स को खोजिए, एक्स कहीं भाग में तो है नहीं, गुणा में ही है। यहाँ पे एक एक्स है, यहाँ पे एक है, तो गुणा करने पे घातें जुड़ जाती हैं, तो यक्स का हो जाएगा स्क्वायर। अब बात आती है वाई पर, वाई का घात यहाँ पे तीन है, यहाँ पे एक है, यहाँ पर भी एक है, तो कितना हो जाएगा? ये तीन घात, ये एक चार, एक पांच, कितना हो जाएगा? वाई का पावर फाइव। कितना हो गया? वाई का पावर फाइव, ठीक है। ये तीन और ये चार, ये पांच। अब जेड कितना है? यहाँ पे एक है, यहाँ पे दो है, तो जेड का घात तीन। समझ में आया? कोई दिक्कत किसी को नहीं ना? आया समझ में सभी को? देख लो एक बार फिर से, यक्स यहाँ पर एक है, यहाँ पर एक है, यानी यक्स का स्क्वायर, वाई का फाइव, जेड का तीन कहीं है क्या? कोई सही नहीं है, ऐसा कैसे?
वाई का फोर, जेड का तीन। ये पहला वाला सही है ना ऑप्शन, दूसरा में ए सही था। कौन सा सही है भैया? ए सही है बाबू। कौन सा? ए वाला सही है ऑप्शन। चलो इसको लिख लो फट से जल्दी से, मैं इसको मिटा के दूसरा लाऊंगा यहीं पे, जल्दी करें। ए वाला सही है, ए वाला नहीं लिखा था तो वीडियो को बैक करके देखें, पीछे करके, बाद में देखना, अपना लिख लेना। जवाब दीजिए तीसरे नंबर में, तीसरे सवाल में जवाब दीजिए सभी। रेनू समझ में आ रहा है? ठाकुर राधा सिंह। देखिए पहले इसमें कांस्टेंट यानी अचर पद का हल करेंगे, बाद में चर पद पे चलेंगे। अचर पद इसमें वन अपॉइंट टेन है, इसमें थ्री पॉइंट फाइव है, तो थ्री पॉइंट फाइव को गुणा करोगे आप वन अपॉइंट टेन से, ठीक है। इसे मोटा मोटा हम ऐसा कह सकते हैं कि थ्री पॉइंट फाइव बटा एक और एक बटा दस ऐसे कर सकते हैं। आप सबको पता है, बचपन में पढ़े हो, बुढ़ापे में पढ़े हो कि ऊपर एक अंक पर दशमलव है, अगर दशमलव हटा दें तो नीचे एक जीरो बढ़ जाएगा, है ना। तो हम इसे ऐसा कर सकता हूं, इसमें कोई दिक्कत किसी को, कोई तकलीफ नहीं ना। इनको और ज्यादा हल कर लीजिए। पांच सत्ते पैंतीस, पांच दूना दस, दो दामा बीस, यानी सात बटा बीस आएगा ना। कितना आएगा? सात बटा बीस। जल्दी से इसे लिख लो, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो, बाद में लिखना। जल्दी करिए, मैं हट गया हूं, चलो। अरे रुक जाना रे, तो इतना देर में तो बहुत कुछ हो जाता है, हो गया होगा। आइए, सात बटा बीस आ गया, ये तो पक्का पता है, इसीलिए सभी में सात बटा बीस है ऑप्शन में। अब देखो आगे वेरिएबल्स का कमाल, चर पद का, इसमें यक्स है, इसकी पावर वन है, इसमें भी यक्स है, पावर सेवन है, मल्टीपल होगा। मैंने कहा था पहले स्टार्टिंग में दिखाया था कि गुणा करने पर समान चर की घातें जुड़ जाएंगी, तो ये वन और ये सेवन जुड़ के एट हो जाएंगी, यानी यक्स की पावर एट। देखो यहां पर नीचे पी है, यहां पर भी पी है, यानी ये पी का स्क्वायर है, नीचे भी पी है, ऐसा है, भाग हो रही, भाग करने पे घातें घट जाएंगी, तो यहां पर दो घात, यहां पर एक घात, उसमें से घट जाएगी। या फिर ऐसे समझ लो घटने वाला छोड़ दो तो पी का स्क्वायर मतलब पी गुणे पी, नीचे एक पी है, एक पी से एक पी निपटा दिया तो एक पी बचा है, पी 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 करता रहेगा, हो गया खत्म, सिंगल पी बच रहा है। यहां पे लिख लो, और क्या बचा है? एक्स का हिसाब हो गया, पी का हो गया। इसमें देखो बी बचा है एक, वी वी फॉर बैल ना, कि बाल हो गया, ये आंसर हो गया। और सात बटा बीस इसमें जरूर रहेगा, स्टार्टिंग में देखे हो तो भैया मोटा मोटा इसको लिखो तो सात बटा बीस बी यक्स एट पी, ये सीरियल से लिखा हूं अल्फाबेट के। कौन सा सही है? टू में बी, थ्री में बी, कौन सा? थ्री में बी नंबर। एक बात समझना, इस क्लास में ज्यादा भीड़ नहीं रुकेगी, इस क्लास में वही रुकेंगे जिनको वास्तव में पढ़ना है, वरना बहुत मस्त नींद आएगी। आज ये समझ में नहीं आने वाला है। जिन्होंने बेसिक अलजेब्रा का क्लास नहीं देखा, BASIC MATH नहीं आती है, वो इसमें बहुत मस्त सोएंगे। हम्म, मम्मी जानेंगे पढ़ती है फलानिया, मोबाइल में हम बकबका रहे हैं, हम कह देंगे देखो भैया देखो सो रही है, आके देखो जो लोग सुन रहे हो गार्जियन अगर कोई तो। और कुछ लोग जो सिर्फ ब्याह के लिए DELED कर रहे हैं वो तो पक्का सोएंगे, उनको तो नहीं समझ में आएगा कभी। तो कितने लोग ऐसे हैं जो DELED सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि ब्याह हो जाएगा, मतलब DELED कर रहे हैं इसलिए हो जाएगा। है कोई? काफी लोग हैं ना, एक दिन बता रहे थे ना तुम लोग। चलो छोड़ो जाने दो, अच्छी बात। तो ये बी वाला सही है। चार नंबर में इसमें ये क्वेश्चन नहीं है, इसको सब हल करना है अलग अलग, इसमें ऑप्शन नहीं है, ठीक है, इसको हल करना है। पहला हल कर लेंगे, कितना आएगा? आइए इसको बताते हैं। देखिए इसमें ये एक पदीय व्यंजक है, ये द्विपदीय व्यंजक है। ये चीज तो आप पढ़े हो पिछली क्लास में, अगर नहीं पढ़ा है इसके पीछे की क्लास तो चैनल पे पढ़िए, जाके देख लीजिए। आइए तो साथियों इसमें क्या करते हैं, इसका गुणा इसमें होगा पहले एक बार, ठीक है। आ, मैं आपको दूसरे जगह लाके दिखाता हूं। देखो सेवन यक्स का मल्टीपल पहले नौ आई में होगा, सभी कर लेंगे इसको। देखो भैया नौ का सात में गुणा करेंगे पहले वेरिएबल्स का, तो नौ सते कितना हो जाएगा, तिरसठ होता है, तिरसठ हो गया, ठीक है। अब ये यक्स है, ये वाई है, दोनों अलग अलग बिरादर के हैं, तो एक नहीं होने वाले ये।
बिरादर का मतलब यहाँ ये सजातीय पद नहीं है, समान वेरिएबल्स भी नहीं है। तो अगर अलग अलग चर हैं तो उनका गुणा करने पर वो अलग अलग ही रह जाते हैं, एक में नहीं मिलते हैं। ठीक है, तो ये यक्स और वाई ऐसे लिख देंगे। अगर ये भी यक्स ये भी यक्स होता तो घातें जुड़ जाती। याद रखना यक्स की घात ही यक्स में जुड़ेगी, वाई की घात ही वाई में जुड़ेगी, यक्स की घात वाई में नहीं जुड़ेगी। समझ रहे हो ना? जैसे आपने देखा होगा बचपन में भैंस वैंस चराए हो अगर, तो गाय का झुंड अलग होती, भैंस की अलग होती है। कुछ अपवाद होते हैं, कोनो कोनो गैया की बहुत ज्यादा आदत पड़ जाती तो भैंस के बीच में घुसी रहती, वो अलग बात है। और जो लोग गाय भैंस गोरू नहीं चराए हैं उनको कौन से एग्जाम्पल से समझाएं? ऐसे समझ लो शहर वाले बंदर देखे हो ना, हाँ, शहर में बंदर भी आते हैं, सुअर भी आती हैं, है ना, सिटी वालों के लिए। तो सुअर की झुंड इकट्ठा होती, बंदर की इकट्ठा होती है। अब इसमें कुछ अपवाद हो सकता है, वो आप समझ सकते हैं। चलिए, तो ये तिरसठ एक्स वाई इतना हो गया पहले गुणा में, तिरसठ एक्स वाई। अब दूसरा स्टेप में देखना, ये हो गया इतना, बीच में प्लस का साइन है तो प्लस लगा देंगे, ठीक है। अब सात यक्स का गुणा होगा पांच में, सिर्फ और सिर्फ पांच में, उसके साथ और कुछ नहीं है। किसमें होगा? पांच में। तो भाई साहब सात पचे कितना होगा? पैंतीस, और यक्स ये ऐसे हो जाएगा। बस यही आंसर हो गया, इसमें और कुछ नहीं होगा, यही उत्तर हो गया। रेनू समझ में आ रहा है? प्रतिभा यादव, मोहित, सोनम, लवकुश, शिल्पी, सरस्वती राठौर। आगे बढ़े, चलिए। तो ये हो गया पहला। बी वाले में आ जाओ। इसमें पहले बारह एक्स वाई का गुणा करना है सत्ताईस एक्स वाई में, सॉरी एक्स वाई नहीं, सिर्फ एक्स स्क्वायर है। तो बारह एक्स इसका गुणा करिए सत्ताईस एक्स वाई में। समझना यहाँ पे, पहले आपको सिर्फ और सिर्फ बारह का गुणा सत्ताईस में करना है। कितने लोग कर लेंगे वो तो बोलो भैया, वो तो नहीं बोलो। देखो समझो, इधर आओ, तो बारह सत्ते चौरासी हासिल आठ, ट्वेल्व सेवन जा एट्टी फोर होता है ना, एट आया, और बारह दूना चौबीस, चौबीस छत्तीस दो बत्तीस, ये हो गया। यक्स का पावर वन है, यहाँ पर यक्स का पावर वन है, दोनों समान समान चर है, गुणा होगा, घातें जुड़ जाएंगी, तो एक घात ये एक ये, तो ये जुड़ जाएंगे, यक्स का घात दो, और ये वाई अकेला है तो ऐसे रह जाएगा। तीन सौ चौबीस आ रहा है सबका। अरे तुम्ही से पूछ रहे हैं, बैठे हो मुंह बना के, झूठी मत लिख देना कि तू जो कहे बस वही सही है, तेरे बिन तो कुछ भी नहीं है। नहीं, हम जो कहूँ वही सही नहीं है, हो सकता है कहीं कहीं हम गुड़ा उड़ा में गलत कर देते हैं, तो इसलिए अपनी बुद्धि विवेक आत्मा को जगा के रखना। हाँ, कुछ बच्चे ऐसे रहते हैं, हम जो लिख दें वही लिख देंगे, हम कहेंगे गाय उड़ तो कहेंगे गाय उड़, बिल्ली उड़, हाथी उड़, सुअर उड़, सब उड़ा देते हैं। तो बारह सौ चौरासी की चार हासिल आठ, बारह दूना चौबीस, आठ बत्तीस, ठीक है। अब अगले स्टेप में मल्टीपल होगा बारह एक्स स्क्वायर का तीन में, तो बीच में प्लस का फाइन था तो प्लस बारह तिहाई छत्तीस, साथ में एक्स स्क्वायर था तो लगा दिया, बस खत्म। चलिए अब आप लोग सी वाले का जवाब देंगे ईमानदारी के साथ। चलो बताओ, सी वाले का जवाब मुझे दीजिए आप सभी। चलो बताओ, नहीं बता पाओगे? बस यही चल रहा है। देखिए maths है, थोड़ा बहुत मोहब्बत मांगती है ये, अगर बच रही है उससे तो बचा लो थोड़ा बहुत, इसको भी दे दो भैया। देखिए कुछ बच्चे बहुत परेशान रहते हैं, जहां पे आप वक्त लगाओगे वहीं कुछ हासिल होगा। अगर आप दिन भर में चौबीस घंटे में आठ घंटे बात कर रहे हो, हाँ, या छः घंटे उनके साथ टाइम बिता रहे हो, तो फिर वही मिलने वाले, math नहीं मिलने वाली है। समझ रहे हो कि नहीं? हम्म, तो थोड़े बहुत मोहब्बत करना सीखो math से, कुछ रातें गुजारो इसके लिए, फिर देखो ना आने लगे तो कहना आएगी, जरूर आएगी। आइए, इसका गुणा पहले इससे होगा, कर लेंगे। देखिए पहले पांच वाई स्क्वायर का गुणा करेंगे तीन यक्स वाई में, सभी को दिख रहा है इतना? यही समझा रहा हूं, ये पूरे का है पहले इसमें, पहले वाले में, ठीक। तो पांच का गुणा पहले तीन में होगा तो पांच तिहाई पंद्रह, ठीक है। मैंने वेरिएबल्स को छोड़ करके कांस्टेंट का गुणा कर लिया अचर पद का। अब इसमें यक्स का, इसमें देखो भैया वाई का घात दो ही है, रुके रहो एक मिनट, ये आसमान में उड़ रहा है।
इसमें y का घात दो है, इसमें y का घात एक है, तो गुणा करने पर समान समान चर है, घात जुड़ जाएगी, तो दो घात इसकी एक इसकी हो जाएगा y का तीन। अब इसमें अकेला यक्स है, इसमें तो है नहीं, तो ये x ऐसे रहेगा अकेला, ये हो जाएगा पंद्रह यक्स वाई का क्यूब। भाईचारे के लिए यक्स को पहले कर देंगे क्योंकि यक्स छोटा है, मतलब अल्फाबेट के सीरियल में हो जाएगा। ठीक, पहला स्टेप खत्म। अब बीच में प्लस का साइन था तो प्लस। अब चलेंगे नदी उस पार, नदी उस पार का मतलब इस साइन के उस पार, तो पांच वाई स्क्वायर का गुणा चार में होगा, यानी ये इतना होगा ऐसे। सिर्फ एक में वेरिएबल्स है, एक में सिर्फ कांस्टेंट है। तो पांच का चार में पांच चौक बीस वाई स्क्वायर, क्या हो जाएगा बीस वाई स्क्वायर। बस कोई दिक्कत नहीं, छाप लो फटाफट। चलो Rishu beauty and blog application में क्लास क्यों नहीं चला? नंबर पे संपर्क करिए अपने बैच के साथ, ठीक है, बताया जाएगा। हो सकता है आपकी बैच में ना चला हो, उसका कारण रहा होगा, बताया गया होगा। हो गया खत्म पहला। चलो भैया अगले में आ जाओ, फिर अब नीचे आ जाओ। ये तो हो चुका था, वही एक बचा है ना, तो वही एक बचा है। डी वाले का आप लोग बता दो, इतने लोग जुड़े हो, कम से कम थोड़ा कुछ तो करो ना यार, जिंदगी ऐसे भी जा रही है वैसे भी जाएगी, कुछ करके जाओ अच्छा रहेगा। हाँ नहीं वहां जाके लड़ाई झगड़ा करोगे या आ गए पहले, क्या मतलब है। डी वाले का आंसर दीजिए जल्दी से, आपके पास है पूरे एक मिनट, जल्दी करें। कहीं कुछ गलत गुणा हुआ है का? अरे यार ये तेरह है, ओ, ओ। इसको तीन समझा है। देखो यार ये ना जैसे जैसे उम्र बीतती है वैसे वैसे दिखना कम हो जाता है ना, उतना भी कम नहीं दिखता है लेकिन फिर भी। अच्छा ये पाँच तेरह पच्चीस ये पैंसठ होगा, ठीक है, गिनती में बताया ना वही, सिर्फ सिक्सटी फाइव होगा बस, बाकी कोई अंतर नहीं।
भूपेश जी ने आंसर दे दिया और ठाकुर राधा सिंह ने भी बता दिया, लेकिन ये पता नहीं किसका बता रही, गलत है इनका। चौवन कैसे होगा? नौ सात चौवन होता है, तिरसठ होता है। सी वाला आंसर तो बता ही दिया था। जो छात्र सिर्फ 10 वीडियो में पूरा बेसिक खत्म करना चाहते हैं उनके लिए हम एक सीरीज लेके आ रहे हैं इस चैनल पर, जिसका नाम है rajkumar यादव सर मैथ्स। ये चैनल नाम देख लीजिए ध्यान से, यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको यूट्यूब पर लिख के सर्च करना होगा rajkumar यादव सर मैथ्स। इसको सब्सक्राइब करके रखेंगे, इस पर हम सिर्फ 10 वीडियो की सीरीज में पूरा बेसिक खत्म करेंगे यूट्यूब पर, बिल्कुल फ्री। बहुत जल्दी वो सीरीज आने वाली है, अभी तैयार हो रही है। सब्सक्राइब करके रखें, आज ही कर लें या फिर स्क्रीनशॉट ले लें, बाद में कर लेना। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं देर ना करते हुए। इसमें दुई पद का दुई पद में गुणा करना है, ये थोड़ा सा और बड़ा है। सिर्फ वही इसमें रुक पाएंगे जिनको वास्तव में मैथ से मोहब्बत है, और जिनको सिर्फ उसी से मोहब्बत है अपनी वाली से, फिर वो तो भाग जाएंगे अपनी वाली के पास। तो देखते हैं कितने लोग को मैथ से है, थोड़ा बहुत आओ। अगर इस क्लास में 10 लोग भी रुके हैं ना, तो इस क्लास का भाग्य है कि यहाँ 10 लोग देख रहे हैं, क्योंकि इसको कोई पढ़ता नहीं है, लोग छोड़ देते हैं, बोरिंग लगता है ना ये। आओ देखो, तो इसमें देखिए एक और दो पद है, इसमें भी एक और दो पद है, दो पद का दो पद में गुणा करना है, ठीक है। कैसे होगा देखो, यहाँ पे सबसे पहले इसका गुणा इसमें करेंगे, यानी पहले वाले पद का गुणा पहले वाले पद में करेंगे, अलग अलग करेंगे, लाके यहाँ लिखेंगे। तो यहाँ इधर कर लेते हैं, बगल वाली के पास में इधर साइड में जगह है, दूसरे दुआरे है ना, होता नहीं कुछ लोग गांव में कूड़ा भी बहारते हैं, झाड़ू वाड़ू लगा के अगले दुआरे लगा देते हैं, उठा तो करियावत, देखे हो नहीं। तो हम लोग क्या करेंगे, इधर का काम इधर लगा देते हैं। चलो देखो, तो पहले चार का गुणा दो में करेंगे, चार दूना आठ, यानी हमने अचर पद का गुणा कर लिया। अब चर पद में यक्स का वाई में कर लीजिए, दोनों अलग अलग है तो यक्स वाई, यानी हम लिख सकते हैं आठ एक्स वाई, ठीक। अब क्या करेंगे, जो करना है वही करेंगे, और क्या करेंगे। देखो भैया, अब चार यक्स का गुणा करेंगे तीन में, पहले हमने क्या किया, पहले पद में कर लिया, अब इसी फोर एक्स का गुणा इसमें पूरे में करेंगे, ठीक है, समझते जाना।
तो फोर यक्स का मल्टीपल जब तीन में करोगे तो चार तिहाई बारह और यक्स, क्योंकि यक्स अकेला है तो ये हो जाएगा धन बारह यक्स। आगे समझते जाओ अभी क्या क्या हुआ। फोर यक्स का मल्टीपल इन दोनों पद में हो चुका है। थोड़ा सा रुकना, इनको थोड़ा दुरुस्त कर दूं मैं। तू जो कहे बस। लो हो गया भाई, ओके डन। चलो अब फोर एक्स का गुणा तो सब में हो गया। अब भैया इसमें का तीन पकड़ो और उस तीन से भी दोनों में गुणा करो, ठीक है, तीन से भी दोनों में गुणा करो। चलो समझते जाना, दिल दिमाग से आएगा। तो तीन से गुणा करेंगे पहले वाले पद में यानी दो आई में, अचर अचर पद का गुणा करेंगे गिनती गिनती का, तो तीन दूना छह, और वाई अकेला है तो अकेला ही रहेगा। इसी के आगे इसको लिखना है, थोड़ा इधर एडजस्ट करने दो, दिख रहा है ना यहां तक, ठीक है। तो ये हो गया प्लस छह वाई, और फिर प्लस लगा दो क्योंकि दोनों प्लस प्लस है। अब तीन का गुणा दूसरे के वाले पद में होगा इसमें, यानी तीन में, तो तीन त्रिक का कितना हो जाएगा नौ। बस इनको जोड़ घटा लो जो हो सके, हो गया आंसर। अनुराधा सिंह का आंसर आ चुका है, बहुत अच्छा। अनुराधा रैदास का भी आ चुका है, प्रतिभा यादव, भूपेश ठाकुर, राधा सिंह, सोनम। देखो भैया एक चीज देखा हो, ये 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 कोई भी सजातीय पद नहीं है, तो ये कोई आपस में जुड़े घटेगा नहीं, जैसा है वैसा ही वैसा आंसर रहेगा, ये कोई जुड़े घटेगा नहीं। बस हो गया आंसर, यही हो गया। कोई दिक्कत किसी को तो बता दो इसमें। इसमें आप कॉमन ले लो फिर से वही आ जाएगा। इसमें चार एक्स कॉमन ले लो, इसमें धन आप क्या कॉमन ले लोगे, दो वाई नहीं धन तीन ले लोगे बस। भूपेश ने बी वाले का आंसर भी बता दिया है, बहुत अच्छा भूपेश। कामना शुक्ला। चलें अगला सवाल की तरफ आगे बढ़ते हैं। उसके पहले आपको याद दिला दें कि 12 सितंबर से DELED फर्स्ट सेमेस्टर की एक नई बैच आ रही math की यूट्यूब पे, जिसका नाम है टॉपर बैच।
अगर आप या आपके घर परिवार में कोई भी DELED में एडमिशन करवाया है या करवाने जा रहा है या पढ़ना चाहता है बिल्कुल जीरो से, या उनका DELED में बैक वैक है, तो वो इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें प्रथम दृष्टया जो छः महीने की फीस होती है सिक्स डबल नाइन, उसमें पूरे टू हंड्रेड का डिस्काउंट है, यानी सिक्स नाइन नाइन में मिल जाएगा पूरे छः महीने के लिए, मतलब आधा साल भर के लिए, ठीक है। इसके अलावा भी एक ऑफर है कम्बो डिस्काउंट में, जो फी टू थ्री नाइन सिक्स है, इसकी जगह पर इस समय ओनली वन थाउजेंड में है पूरे टू ईयर। इसमें चारों सेमेस्टर का पूरा math मिलता है। इसका स्क्रीनशॉट लेके इस व्हाट्सएप पे भेज दें अगर आप चाहते हैं तो, ठीक है। चारों सेमेस्टर का मिलेगा, प्रथम, द्वितीय, तृतीय, फोर्थ, सारे सेमेस्टर का maths पूरा कंप्लीट क्लास प्लस डाउट पूछने की सुविधा और प्रैक्टिस सेट, अभ्यास, live class सब होगा। सेकंड वाला बताना पड़ेगा। हाँ बता देता तो अच्छा रहा, लिख ली, का फालतू दिमाग लगाऊ ना ना भैया। देखो पहले वाले पद को पकड़िए, इसका भी पहला वाला पकड़िए और दोनों को पकड़िए और गुणा करिए। तो ग्यारह यक्स का गुणा सात यक्स में करना है। पहले तो हम अचर अचर पद का करेंगे, यानी गिनती गिनती का, तो ग्यारह का सात में करेंगे तो ग्यारह फतेह सतहत्तर, ठीक है। फिर क्या होगा, x का x में गुणा करेंगे तो x का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा सतहत्तर x का स्क्वायर। इसको लिखिए सतहत्तर x का स्क्वायर। पहला स्टेप हो चुका काफी हद तक। आगे देखिए, समझिए आगे। अब ग्यारह यक्स का ही गुणा करेंगे, इसको पकड़ो भैया इसके दूसर के वाले पद में, समझते जाना, स्टेप बाय स्टेप समझ जाओगे तो कुछ मुश्किल नहीं है। पहले गिनती गिनती का गुणा करेंगे तो ग्यारह चौका चौवालीस और ये यक्स ऐसे हो जाएगा फोर्टी फोर एक्स, ठीक है। अब देखिए एक चीज यहां ध्यान रखना कि ये ग्यारह एक्स तो प्लस था, बट ये फोर माइनस में है, यहां पर इसे माइनस में करके आप लिखोगे दिखाने के लिए, माइनस में, ये माइनस में है फोर, तो ये प्लस माइनस माइनस होगा, जो आंसर आएगा वो माइनस में आएगा, यानी ये चौवालीस एक्स जो आएगा माइनस में आएगा। बात समझ में आई? बहुत बड़ी बात है चिन्ह वाली, अगर प्लस कर दोगे सब गलत।
ठीक है, आप चलिए आगे, नेक्स्ट स्टेप, आगे बढ़िए, आगे बढ़िए। अब पहले पद का गुणा इन दोनों में हो गया, अब इसमें का दूसर का पद पकड़ेंगे, इसके पहले पद में गुणा करिए, दूसर के पद से पहले पद में। तो भाई साहब तुरंत कर लो, ये प्लस है, ये भी प्लस है, पांच सते पैंतीस, धन ये हो जाएगा पैंतीस यक्स, खत्म। इसका पहला पद पकड़ो, इसका दूसर के पद में करो, ये प्लस में है, ये माइनस में है, उत्तर माइनस में आएगा, पांच चौका बीस, हो गया खत्म। लेकिन अब इतना खत्म नहीं है, इसमें अगर कोई समान पद है, सजातीय पद है, तो जोड़ घट जाएंगे, ठीक है। तो ये माइनस का चौवालीस एक्स और ये प्लस का पैंतीस एक्स, एक माइनस है एक प्लस है, दोनों समान है यानी सजातीय पद है, आपस में घट जाएंगे। तो नौ आएगा, माइनस में नौ। भाई साहब माइनस का चौवालीस प्लस का पैंतीस, हल तो कर लोगे ना, माइनस का नौ आता है ना, बोलो आता है कि नहीं? इतना तो तुम्हें आता ही होगा, अगर इतना बेसिक नहीं आता तो जीरो लेवल ज्वाइन कर लीजिए, अभी टाइम है जिंदगी में थोड़ा बहुत। तो ये आएगा सतहत्तर एक्स का स्क्वायर माइनस नौ एक्स और माइनस का ट्वेंटी, ये आंसर हो गया, बस खत्म। पाँच सत्ते पैंतीस एक्स का स्क्वायर कहाँ से आया है अनुराधा जी? यक्स का स्क्वायर नहीं आएगा, गलत है आपका। हाँ ग्यारह एक्स प्लस में है तो ग्यारह एक्स प्लस में है बबुआ, लेकिन चार तो माइनस में है ना, तो एक प्लस एक माइनस, इसलिए आंसर माइनस में आया है। पाँच चौक बीस सही तो है, पाँच सते पैंतीस। ए भैया, ए भैया कहीं से कुछ गड़बड़ हुआ है क्या? रुको एक मिनट। नहीं गड़बड़ तो नहीं हुआ, सही है। ग्यारह फतेह सतहत्तर पहले लिखा था, ठीक है। ग्यारह चौक चौवालीस, ठीक है, सही है, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़े। सरिता सेकंड टाइम भी करिए, सेकंड टाइम भी करिए तो अच्छा रहेगा, समझ में आएगा। क्वेश्चन खत्म हो गया क्या लग रहा है? काफी टाइम भी हो गया ना इतने में।
ये पहले शेड्यूल बना था, अभी इस समय ये पालन नहीं हो रहा है, नहीं तो यूट्यूब पे चारों सेमेस्टर की क्लासें चलती थी, एक साथ में दो सेमेस्टर चलता था। ये बहुत ही जल्दी शेड्यूल पालन होगा। इसमें जहां पर प्रथम द्वितीय लिखा है उसी पर तृतीय और चतुर्थ भी रहता है, ठीक है। प्रथम सेकंड और सेकंड सेमेस्टर यहाँ पर रहता है तृतीय और चतुर्थ सेमेस्टर। सप्ताह में ऐसे क्लासें चलती हैं, एक सप्ताह प्रथम सेकंड, दूसरे में तृतीय चतुर्थ, ऐसे यूट्यूब पे होती हैं। और एप्लीकेशन में तो अलग अलग बैच में अलग अलग क्लासें हर समय चलती हैं। चलिए इसका आंसर आप लोग देंगे पहले, फिर आगे हम बात करेंगे बाद में। थोड़ा सा कलर वलर बदल दें। हाँ कैसे बदले हो? पैसा लगाए हैं तो फिर कुछ तो दिखाए ना आप लोगों को अलग। काहे उसी में ढकेलते रहे। लो नीला स्क्रीन, चलो भैया ग्रीन में। पियर कफ लिखेंगे आप करिएवा से। क्या कह रहे हो, कौन सा कलर अच्छा लगेगा, दिखेगा? ब्लैक वाला दिखेगा ना? सफेद का भी दिखेगा का? सफेद वाला सही रहेगा ना? आइए इसका जवाब दीजिए। तीन वाई जेड गुणा है इसका पैंतीस यक्स स्क्वायर वाई जेड धन नौ, कितना आएगा गुणा करके बताओ फट से। चलो अरे दादा बताइए कितने लोग कर लेंगे, कितना आएगा? अरे थोड़ा थोड़ा कभी कभी मन चेंज कर लेना चाहिए, रोज वही ब्लैक ब्लैक ब्लैक, हम भी ब्लैक, कपड़ा भी ब्लैक, पीछे भी ब्लैक, जिंदगी ब्लैक हो जा रही। थोड़ा जिंदगी में रंग भरिए। चलें आगे। देखिए सामने से हम लाइट वाइट यूज नहीं करते हैं। जितनी मैडम लोग आपको यूट्यूब पे पढ़ाती हैं सुंदर सुंदर दिखती हैं ना, सर लोग जो भी सामने से फ्लैश लाइट और छतरी वाली लाइट वगैरह वगैरह लगाए रहते हैं, सब करने का कोई मतलब नहीं है। बस आपको ये बोर्ड दिखे और हम थोड़ा बहुत दिखे, चेहरा पहचानो हम ही हैं, बस इतना मतलब होता है। बाकी कौन हम किसी के साथ ब्याह करने जा रहे हैं अच्छा दिखा के, क्या मतलब। हमारे बस चले तो मुँह ना धुले। <clears throat> समझ रहे हो ना? चले आगे, हो गया।
तो कितने लोग कर लिए? सोनाली का आंसर आ चुका है, भूपेश, अलका सिंह, ज्योति, और किसका आया? बाकी लोग देख रहे हो कि हम लगा दें तो तुम छाप लो ना, अब नहीं बताएंगे, इतना सवाल बताए हैं हम भी कम थोड़े हैं ना, बताएंगे को ना बताएंगे। चलो तुम करो चाहे ना करो, लिखो सतमा लिखो। अबे तीन काहे को लिखते हो भैया, हर समय दिमाग में बस गया है। फिर तीन लिख दिया, कितनी मोहब्बत है तीन से। ये आप लोग हल करेंगे, घर से करेंगे, खुद से करेंगे और बाद में आके इसी वीडियो में कमेंट करेंगे। आज क्लास का टाइम ओवर हो चुका है, ठीक है। कार्तिकीय गुप्ता कुछ समझ में आ रहा है? हम्म, ये होमवर्क है आप लोगों के लिए। और आज का क्लास अब यहीं पे खत्म होता है। चलते चलते कुछ इंपॉर्टेंट सूचना एक बार फिर से दे दें। जो कैंडिडेट सिर्फ 10 वीडियो में पूरा बेसिक खत्म करना चाहते हैं वो भी फ्री, वो यूट्यूब पे सब्सक्राइब करें rajkumar Yadav sir maths, जो कि हमारे नाम से है, और इस पर हम आपके लिए फ्री बैच लेके आएंगे, 10 वीडियो में पूरा बेसिक खत्म। और जो सारी फ्री क्लास की नोटिफिकेशन, जो पढ़ाया गया इसका पीडीएफ, ये सब कुछ पाना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन करें। पीडीएफ फाइल आपको सप्ताह दो सप्ताह में सब इकट्ठा भेज दी जाती है, 4 फाइल, 8 फाइल, 5 फाइल ऐसे भेजी जाती है, रोज रोज नहीं भेजते हैं, ठीक है। तो इतना कर लें। किसी को कुछ कहना है क्लास के बारे में तो मुझे बताएं। होमवर्क वाला जो था उसे बैक करके देख लेंगे, या फिर हम टेलीग्राम पे भेज देंगे पीडीएफ, तो वहां से भी ले लेना, ठीक है। कोई डाउट नहीं किसी को ना बाबा ना, कोई डाउट नहीं ना भैया। तो ये होमवर्क है, होमवर्क लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, छाप लीजिए,
बैक करके देख लेंगे या फिर हम टेलीग्राम पे भेज देंगे पीडीएफ, तो वहां से भी ले लेंगे। ठीक है।
चलते हैं, फिर मिलते हैं कल। Thank you, bye bye, good night.